दोस्तों नमस्कार। जैसा कि हम जानते हैं कि Dengue हमारे समाज के अंदर में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है और हर साल आता है। तो आज हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि Dengue क्या है और इसमें हमें कौन सी कौन सी चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। Dengue एक वायरस है जो मच्छर के काटने से फैलता है। ये वही मच्छर है जिस मच्छर के कारण चिकनगुनिया भी हो सकता है या जिसके कारण और भी कई सारे वायरल इन्फेक्शंस हो सकते हैं। Dengue वायरस कई प्रकार के होते हैं, type one, two, three, four. So different seasons के अंदर में डिफरेंट एपिडेमिक्स डिफरेंट वायरसेस के कारण भी हो सकते हैं। इसलिए अगर हमें एक वायरस से इन्फेक्शन होता है तो Dengue दोबारा भी हो सकता है, क्योंकि वो हमें दूसरे वायरस और उसके सब टाइप की इम्यूनिटी नहीं देता है। हमने ये तो जान लिया कि Dengue मच्छर के काटने से होता है और उस मच्छर को हम बोलते हैं एडीज़ मॉस्किटो होता है या टाइगर मॉस्किटो भी बोलते हैं, क्योंकि जब उसको हम माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं तो हमें दिखता है कि वो उसकी बॉडी के ऊपर में, उसके पैरों के ऊपर में कुछ निशान होते हैं, जैसे हमें टाइगर के शरीर के ऊपर निशान दिखते हैं, तो इसलिए उसको टाइगर मॉस्किटो भी कहा जाता है। दूसरा, हमारे लिए ज़रूरी क्यों है? क्योंकि हम उस क्षेत्र में रहते हैं जिस क्षेत्र के अंदर में हर साल बारिश होती है और जब बारिश हो जाती है, पानी जमा हो जाता है, तो हम मच्छरों को पनपने का मौका देते हैं और जब मच्छर पनपते हैं तो उसके कारण उनके साथ हमें वायरस का भी जो है इशू फेस करना पड़ता है। तो इसलिए कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पे ये साल भर रहता है, जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ है वहाँ पे ये साल भर रहता है। कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़ है, सिंगापुर है, साउथ ईस्ट एशिया, मलेशिया वगैरह, इंडोनेशिया है, तो इन कंट्रीज़ के अंदर में साल भर Dengue रहता है बिकॉज वो लोग एक ट्रॉपिकल कंट्री में रहते हैं। लेकिन हम लोग चूँकि थोड़ा सा टेम्परेट की तरफ रह रहे हैं तो इसलिए हमारे यहाँ पे Dengue एक सीजनल महामारी के रूप में हमारे सामने प्रकट हो जाता है। अब इसके लक्षण क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट इसमें बुखार है। बुखार इसमें बहुत तेज़ होता है, ठंड लग के बुखार होता है और बुखार के कारण पूरे शरीर में दर्द, आंखों में दर्द होता है। यह दर्द इतना ज़्यादा होता है कि इसको हम ब्रेक बोन फीवर बोलते हैं। जैसे किसी ने हड्डी तोड़ बुखार का शब्द का इस्तेमाल किया है तो ये हड्डी तोड़ बुखार है। सिर में दर्द रहता है और कई सारे लोगों को इसके अंदर में लूज मोशन रहते हैं, गले में छाले हो जाते हैं, खाने में दिक्कत हो जाती है, भूख इसमें समाप्त हो जाती है और, और जिसको, जिस व्यक्ति को Dengue हुआ होता है तो उसमें खाने की इच्छा बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। सिर का दर्द कई बार असहनीय होता है और कई बार दवाई लेने से भी बुखार नहीं टूटता है, ठंडे पानी की पट्टी करनी पड़ती है। कई व्यक्त-, लोगों के अंदर में पेट में दर्द होता है और उल्टियाँ बार-बार होती है। अगर कोई व्यक्ति ठीक से पानी नहीं पी पा रहा है, उसका पेशाब बनना कम हो गया है, कमज़ोरी बहुत ज़्यादा हो रही है, लूज़ मोशंस हो रहे हैं, पेट में बहुत तेज़ दर्द है, उल्टियाँ हो रही हैं, तो ये वो व्यक्ति है जिनको Hospital में आके दिखाना चाहिए।
इसका ट्रीटमेंट क्या है? बहुत सारे वायरसेस की तरह ये वायरस भी सेल्फ लिमिटिंग है, मीन्स ये धीरे धीरे करके खुद से शरीर इसको अपनी बॉडी से निकाल देता है। लेकिन उस दौरान हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। सबसे इंपॉर्टेंट हमारा फ्लूइड इंटेक होता है, यानी कि पानी हमें कितना लेना है, तरल पदार्थ हमें कितना पीना है। जो लोग अच्छे से पानी पी पाते हैं, उल्टी नहीं होती है, तरल पदार्थ अच्छे से ले लेते हैं, उनमें देखा गया कि हॉस्पिटलाइजेशन रेट हमारी कम होती है और कॉम्प्लिकेशन भी हमारी बहुत कम हो जाती है। Hospital के अंदर में भी हम लोगों का फोकस रहता है कि हम लोग पेशेंट का vitals, blood pressure, pulse, urine output अच्छे से मेंटेन कर पाए और उनको अच्छे से हम फ्लूइड्स दे पाए। सवाल आता क्या Dengue की कोई दवाई है स्पेसिफिक? ऐसी कोई दवाई नहीं है जो हम देने से कहेंगे कि Dengue का Dengue का कीटाणु मेरे शरीर में मर रहा है, वो अभी तक ऐसी कोई दवाई है नहीं। इसलिए हमें सपोर्टिव ट्रीटमेंट पे ही अपना पेशेंट को मैनेज करना पड़ता है ताकि पेशेंट थोड़े दिनों में उस कॉम्प्लिकेशन से बाहर आ जाता है। मोस्ट कॉमनली हमको Dengue के बारे में पता है कि भाई इससे प्लेटलेट काउंट्स कम हो जाते हैं। जी बिल्कुल सही बताया, क्योंकि Dengue की शक्ल हमारे प्लेटलेट से मिलती है और जब शरीर Dengue से लड़ता है, एंटीबॉडीज़ बनाता है, उस दौरान हमारे प्लेटलेट्स भी मर जाते हैं। ये एक ट्रांजिएंट फिनोमेना है। इसके लिए हमें पेशेंट को ऑब्जर्व करना पड़ता है, देखना पड़ता है कहीं ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है, और उनको डेली बेसिस पे हम लोग कई बार दो बार, कई बार एक बार, कई बार चार बार प्लेटलेट काउंट्स को एसेस करना पड़ता है। और यदि प्लेटलेट काउंट्स बहुत कम होते हैं या ब्लीडिंग होती है तभी हम पेशेंट को प्लेटलेट काउंट्स चढ़ाते हैं, जिससे उनको थोड़े दिनों के लिए रिलीफ मिल जाता है, थोड़े घंटों के लिए रिलीफ मिल जाता है। बाद में शरीर ऑटोमेटिकली अपनी प्लेटलेट्स बनाना शुरू कर देता है जब हम रिकवरी में चले जाते हैं। कई बार रिकवरी के अंदर में खुजली खारिश भी हो सकती है और वो उसके कारण हमारी नींद भी उड़ जाती है, तो कई सारे मरीज़ परेशान होते हैं, उसको भी हम लोग सिम्टोमेटिकली ट्रीट करते हैं। रेयरली Dengue के अंदर में हेमरेजिक फीवर होता है, मीन्स मेरे शरीर के अंदर में से कहीं ना कहीं से ब्लड निकल जाता है, या Dengue शॉक सिंड्रोम होता है कि हमारा मरीज़ का ब्लड प्रेशर बहुत कम हो गया, जिसके कारण उसके बाकी अंग भी खराब होने लगे हैं, और ये एक फैटल कॉम्प्लिकेशन है Dengue की। तो यदि हमारे शरीर के अंदर में पानी की कमी नहीं हो और तरल पदार्थ का यूज़ हम अच्छे से कर पाएँ, आईवी फ्लूइड दे पाएँ, पेशेंट को रिससिटेट कर पाएँ फ्लूइड में अच्छे से, तो ये कॉम्प्लिकेशन को भी हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। लास्ट में हम आते हैं बचाव के बारे में। देखिए, prevention के दो एस्पेक्ट्स हैं। एक तो एस्पेक्ट ये होता है कि क्या इसका कोई वैक्सीन है। Dengue का वैक्सीन है, लेकिन अभी हमारे देश के अंदर में ये वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हमारी हमारा जो गवर्नमेंट है वो उस पर रिसर्च कर रही है और वो ये ऑप्शंस दे रही हैं कि इस तरह से हमारे पास एक बेटर वैक्सीन अवेलेबल हो जो हमारी कंट्री के लिए सूट करे, जो सारे वेरिएंट्स को भी कवर कर पाए और जो हमारे लिए इकोनॉमिकल भी हो। दुनिया के कई कंट्रीज़ के अंदर में प्राइवेटली वैक्सीन बनी हुई है जो वहाँ पे यूज़ कर रही है, जिसका इफेक्टिवनेस देखा गया है, लेकिन अभी हमारी कंट्री में उस वैक्सीन का यूज़ नहीं है क्योंकि हमारी कंट्री में उसके अभी सेफ्टी ट्रायल्स पास नहीं हुए हैं।
तो जब तक हमारे पास कोई दवाई नहीं है, जब तक हमारे पास कोई वैक्सीन नहीं है, तो हमारे पास क्या विकल्प रहता है? वो रहता है कि हम किस तरह से अपने आप को Dengue से बचाएं। तो दो ही चीज़ें हैं। सबसे पहले कि हमने अपनी बॉडी को प्रिवेंट करना है, प्रोटेक्शन लेनी है जिसमें हमें मच्छर ना काटे। इसका मतलब है कि हम मॉस्किटो रेपेलेंट्स यूज़ कर सकते हैं, हम फुल स्लीव्स कपड़े पहन सकते हैं, सबसे बेस्ट मच्छरदानी यूज़ कर सकते हैं। और इतना ही नहीं है, अपने आसपास के एरिया के अंदर में हमें ये देखना है कि हम मच्छरों को ब्रीडिंग से प्रिवेंट कर सकें ताकि वायरस ना आ जाए। तो अपने आसपास के एरिया में हमें देखना है कि पानी जमा ना हो, साफ़ पानी जमा ना हो। यदि कहीं पानी जमा भी होता है तो उसको हम फ्रिक्वेंटली रिप्लेस कर लें। पानी के ऊपर में किसी ऐसे केमिकल पदार्थ के लेयर रखें जिसमें मॉस्किटो ब्रीड नहीं कर पाता है। और घर के अंदर में भी हम जितने भी एंटी मॉस्किटो नेट्स हैं, अपने खिड़कियां हैं जिसके ऊपर जाली लगी हुई है, उसको यूज़ कर सकते हैं ताकि हम लोग मॉस्किटो बाइट से प्रिवेंट हो सके। जो लोग हाईली एंडेमिक एरिया में रहते हैं या ट्रैवल करते हैं, विदेश से हमारे यहाँ आते हैं, तो वो लोग कई बार अपना वैक्सीन वहाँ से लेके आते हैं ताकि यहाँ पे उनको किसी हद तक Dengue से prevention मिल पाए। धन्यवाद।